हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Just Start Solution में। तो डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम जिस तत्व के बारे में बात करने वाले हैं उस तत्व का नाम है boron. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि boron क्या होता है और साथ ही हम इसके गुण, उपयोग, प्राप्ति स्थान और कुछ रोचक तथ्यों के बारे में भी बात करेंगे। आशा करता हूं दोस्तों आपको आज की हमारी यह वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, ज्यादा टाइम न लेते हुए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं boron के परिचय के बारे में। तो boron एक रासायनिक तत्व है जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता, बल्कि यह संयुक्त अवस्था में पाया जाता है। इसका मतलब यह है कि यह अन्य तत्वों के साथ यौगिक के रूप में ही पाया जाता है। जैसे boron का एक यौगिक का नाम बोरेक्स है, जिसका formula N A two B four O seven point ten H two O होता है और इसे सुहागा भी कहा जाता है। आइए अब जानते हैं boron की खोज किस किस वैज्ञानिक के द्वारा की गई थी। तो boron की खोज का श्रेय तीन वैज्ञानिकों को जाता है, जिनका नाम है Joseph Louis Gay-Lussac, Louis Jacques Thenard और सर हेम्फ्रे देवे। इन तीनों के द्वारा boron की खोज की गई थी। आइए अब जानते हैं boron के गुणों के बारे में। तो boron एक ऐसा तत्व है जो एक उपधातु है, अर्थात यह धातु और अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित करता है। boron के रंग की बात करें तो boron दो रंगों में पाया जाता है। नंबर फर्स्ट गहरा भूरा और दूसरा होता है काला। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि boron के दो स्वरूप होते हैं, नंबर फर्स्ट एमोफोर्स boron और number two crystalline boron. Amorphous boron की बात करें तो एमोफोर्स boron पाउडर के रूप में पाया जाता है और इसका रंग भूरा होता है। क्रिस्टलाइन boron क्रिस्टलाइन boron अत्यंत कठोर और भंगुर होता है और इसका रंग काला होता है। boron की अवस्था की बात करें तो boron की अवस्था ठोस होती है। इसकी परमाणु संख्या पांच और इसका परमाणु भार ग्यारह होता है। इसके गलनांक की बात करें तो इसका गलनांक दो हज़ार पचहत्तर डिग्री सेल्सियस और इसका क्वथनांक चार हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है। इससे अधिक तापमान पर boron गैस अवस्था में पाया जाता है। सामान्य तापमान पर boron विद्युत का कुचालक होता है, जबकि उच्च तापमान पर boron धातुओं के समान विद्युत का अच्छा सुचालक होता है।
boron की परमाणु संरचना की बात करें तो boron में पांच इलेक्ट्रॉन, पांच प्रोटॉन और छह न्यूट्रॉन होते हैं। आइए अब जानते हैं boron का उपयोग कहां-कहां पर किया जाता है। नंबर फर्स्ट, boron का उपयोग पटाखों में हरे रंग की रोशनी के लिए किया जाता है। नंबर टू, एमोफोर्स boron का उपयोग रॉकेट फ्यूल इग्नाइटर के रूप में किया जाता है। नंबर थ्री, boron का आइसोटोप boron टेन में न्यूट्रॉन को अवशोषित करने की क्षमता होती है, इसलिए इसका उपयोग परमाणु रिएक्टरों में भी किया जाता है। नंबर फोर, boron टेन का उपयोग न्यूट्रॉन का पता लगाने में किया जाता है। Number five, boric acid, borax और बोरिक ऑक्साइड boron के यौगिक हैं। इनका उपयोग आई ड्रॉप, वॉशिंग पाउडर और हल्के एसिटिक में किया जाता है। नंबर सिक्स, बोरेक्स का उपयोग खाद्य संरक्षण के रूप में किया जाता है। नंबर सेवन, boron का उपयोग सेमीकंडक्टर के निर्माण में किया जाता है। नंबर एट, boron फसलों और पौधों के लिए आवश्यक तत्व होता है। नंबर नाइन, कीट नियंत्रण में बोरिक एसिड का उपयोग किया जाता है। आइए अब बात करते हैं boron ke prapti sthan की, मतलब boron कहाँ कहाँ पर पाया जाता है। तो boron सौर मंडल और पृथ्वी की पपड़ी में एक कम बहुतायत तत्व है। यह अपने अधिक सामान्य प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले यौगिक जैसे बोरेट खनिजों की जल घुलनशीलता द्वारा पृथ्वी पर केंद्रित है। इनका औद्योगिक रूप से वाष्पीकरण के रूप में खनन किया जाता है, जैसे बोरेक्स और क्रनाइट। दुनिया में तुर्की देश में boron का सबसे अधिक उत्पादन होता है। आइए अब बात करते हैं boron के कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। नंबर फर्स्ट, boron एक ऐसा तत्व है जो पौधों के लिए आवश्यक होता है। नंबर टू, वैज्ञानिकों के द्वारा boron से गठिया रोग के उपयोग की संभावनाएं खोजी जा रही हैं। नंबर थ्री, boron पृथ्वी की पपड़ी में सैंतीसवां सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। नंबर फोर, हम भोजन के माध्यम से लगभग दो मिलीग्राम boron प्रतिदिन लेते हैं। नंबर फाइव, हमारे शरीर में लगभग अठारह मिलीग्राम boron उपस्थित होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। आशा करता हूं दोस्तों आपको आज की हमारी यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको आज की हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहेंगे। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.